हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा, कैसे हो आप सब? और आप सभी का welcome है आपके अपने चैनल में sandeepamukesh vlogs में। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे और त्यौहार एंजॉय कर रहे होंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने बनाई थी कचौरी, तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। रखा था मेरे साथ पास तो, और ये मैंने होली पे बनाई थी और उसके बाद कोई वीडियो आए भी नहीं और डाला भी नहीं। होली के त्यौहार पे इतना कुछ होता नहीं यार डालना या देखना, बिजी बिजी लाइफ। तो देखिए आप लोगों को मेरी कचौरियाँ कितनी अच्छी बनी है, फुली फुली सी, और कितनी अच्छी लग रही है ना, बिल्कुल halvai जैसी लग रही है ना। तो ये कचौड़ी कैसी बनी है चलो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। बहुत ही आसान तरीके से कचौड़ी बन जाती है, बिल्कुल भी नहीं है ऐसा लगता है कि हम कैसे बनाएंगे कचौड़ी, लेकिन नहीं, जैसे मैंने बनाई है वैसे आप लोग banaoge तो आपके हाथ भी कचौड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो यहाँ मैंने ले लिया है मैदा, ये आधा किलो मैदा है, आप आपके अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने डाला है नमक और इसमें डालूँगी मैं ऑयल, कुकिंग ऑयल, जो भी आपके पास ऑयल हो आप डाल सकते हो। तो यहाँ दो चम्मच भर के मैंने कुकिंग ऑयल डाला है और इसके बाद मैंने डाला इसमें घी। घी का टेस्ट आपको कचौड़ी में बहुत अच्छा आएगा और मोयन भी बहुत अच्छा लगेगा, तो घी ज़रूर डालिएगा दो चम्मच भर के। और यहाँ पे लिया है मैंने अजवाइन, तो यहाँ पे मैं डाल दूँगी अपनी अजवाइन। ये देखिए अजवाइन को थोड़ी हाथों में क्रश करके डालना, क्योंकि अजवाइन को क्रश करके ही डाला जाता है। और अच्छे से मिलाना है इसे, आपको आटे को, डो को अच्छे से मिलाना है बिल्कुल, कि ताकि जो हमने कुकिंग ऑयल, घी वगैरह डाला है तो वो गुठली ना बने। अच्छे से आपको फोड़ लेना और अच्छे से आपको मिला लेना है। और जितना अच्छे से आप मिलाओगे उतनी अच्छी आपकी कचौड़ियाँ भी बनेगी, बिल्कुल फुली फुली सी। और आपको इसमें जो पानी डालना है ना, वो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा डालना है और आटे को बिल्कुल दबा दबा के आपको बिल्कुल डो नहीं लगाना है इसका, आपको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से लगाना है। एक आटे में लच्छा बनना चाहिए, वैसे ही आपको मिलाना है। तो आप देखना, आप बिल्कुल ध्यान से देखोगे तो आपको मेरे आटे के लच्छे बने हुए दिखेंगे। तो जितना आपके आटे, आप ऐसे ही आटे को, पूरे आटे को आपको ऐसे ही मिलाना है, जैसे अपन रोटी का आटा लगाते हैं वैसे आपको बिल्कुल भी नहीं मिलाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा आटा किस तरीके से मैं लगा रही हूँ। आपको पूरे आटे के मेरे लच्छे लच्छे लगेंगे और आपको ऐसे ही आटा लगाना। आप ऐसे आटे लगाओगे तो आपकी कचौड़ियाँ बहुत अच्छी बनेगी। बिल्कुल रोटी की तरह आपको आटा नहीं लगाना है, मैं आपको बार बोल रही हूँ, रोटी की तरह बिल्कुल भी नहीं लगाना है। आपको थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, थोड़ा थोड़ा मिलाना है हल्के हल्के हाथों से, ताकि उसका लच्छा बने आटे का, तो आपकी कचौड़ियाँ अच्छी बनेगी। देख सकते हो आप। तो यहाँ पे मैं कैसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के और पूरे आटे को मिलाती जा रही हूँ। और मैं ऐसे बिल्कुल भी गूँथ के नहीं रखूँगी, मैं ऐसे ही मिला के और इसे छोड़ दूँगी।
और फिर उसके बाद ये अपने आप जब पानी सोखेगा ना तो ये अपने आप आटे का रूप ले लेगा, एक डो का रूप ले लेगा अच्छे से। तो बिल्कुल आपको ऐसे ही रखना है, बिल्कुल टाइट हाथ से यूँ यूँ जो अपन मसते हैं बिल्कुल भी नहीं मसना है। मैं इसको देखना ऐसे ही छोड़ दूँगी। ये देखिए, ये मैंने पूरा मिला लिया है और मैं इसे ऐसे ही छोड़ के और ढक के रख दूँगी। आप दस पंद्रह मिनट बाद देखोगे आपका आटा बिल्कुल एकदम तैयार हो जाएगा लग के। और यहाँ पे तब तक हम मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिया है मैंने ज़ीरा, पहले ऑयल डाल लिया है, ऑयल के बाद लिया है मैंने ज़ीरा और यहाँ पे डालूँगी मैं हींग। आप इसमें सोप वगैरह सभी डाल सकते हो, कड़ी पत्ता डाल सकते हो, लेकिन ये सब मैंने नहीं डाला क्योंकि मेरे यहाँ मेरे बच्चे नहीं खाते हैं और बच्चों के लिए मैंने बनाया है तो फिर बच्चे नहीं खाएँगे तो कैसे चलेगा। बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं है सोप वगैरह ये सब कुछ, तो आप ज़रूर डालना। मैंने नहीं डाला है लेकिन आपको मैं बता रही हूँ कि आप लोग ज़रूर डालना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ डाल के और बेसन ले लिया है, तो बेसन डाल लिया है और बेसन को अच्छे से मैं हिलाऊँगी तब तक ये तेल नहीं, ऑयल नहीं छोड़ देगा, तब तक इसे हमें हिलाना है, चलाते रहना है, तब तक हमें इसे सेकना है कि अपना ऑयल नहीं छोड़ते। और ये देखिए यहाँ पे इसने ऑयल छोड़ दिया है और कितना अच्छा बना है। और यहाँ हम इसे सेकते रहेंगे। तो यहाँ पे बेसन अच्छे से सेक गया और मैंने यहाँ पे ले लिया है मूंग की दाल और मूंग की दाल मैंने मिक्सर ग्राइंडर में अच्छे से पीस लिया है, दरदरा, पूरा नहीं पीसा है, जिसके दरदरा ही आपको पीसना है। और इसे मैं अच्छे से सेक लूँगी बेसन के साथ ही। मूंग की दाल को रात को ही भिगो के रख दिया था मैंने। और यहाँ पे बेसन के साथ मैं मूंग की दाल को अच्छे से पीस लूँगी, सेक लूँगी, सॉरी सेक लूँगी जब तक ये आपस में अच्छे से मिल नहीं जाए। और देखो कितने अच्छे से सीख गई है हमारी दाल। और इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी सारे सूखे मसाले, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, काला नमक और सफ़ेद नमक। और यहाँ पे लिया है मैंने अमचूर पाउडर। और इसके बाद मैं लूँगी इसमें ज़ीरा, भूंजा हुआ ज़ीरा, ये देख सकते हो आप। और इसमें इसमें डालूँगी मैं शक्कर। तो इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। आपका मसाला बहुत अच्छे से बन के तैयार हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप ट्राई करना ज़रूर, बिल्कुल ऐसे ही बनाना। तो आपका मसाला बिल्कुल कचौड़ी जैसा ही बनेगा, खट्टा मीठा है ना, तीखा अच्छा सा स्वाद आएगा। और ये देखिए मेरा मैदा कितना अच्छा सा हो गया ना, हम लोगों ने कैसा डो लगाया था और कैसा हो गया। तो यहाँ पे मैं आधा ले लूँगी और उसको अच्छे से रोल बना लूँगी ताकि मैं इसके पेड़े अच्छे से निकाल सकूँ। तो ये देखिए आप इसके पेड़े निकाल निकाल के रखोगे और फिर banaoge, आपकी कचौड़ियाँ बहुत अच्छे से बनेगी। और ये देखिए मैं इसमें अपने हिसाब से पेड़ा ले लूँगी, जैसे आपको बड़ा छोटा कचौड़ी बनाना हो इस हिसाब से आप ले सकते हो। मुझे थोड़ी छोटी छोटी ही कचौड़ी बनानी थी तो मैं छोटे छोटे ही लूँगी। आपको यदि बड़ी बड़ी बनाना हो तो आप बड़ी बड़ी बना सकते हो। और यहाँ पे देखिए पेड़े को मैं गोल करके और इसे मैं कटोरी की शेप में ले लूँगी अपने अंगूठे और उंगलियों की सहायता से। और इसके बाद मैं इसमें भर दूँगी मसाला, दबा, थोड़ा दबा दबा के आपको मसाला भरना है घुमा घुमा के। और जब आपका अच्छे से मसाला भर जाएगा तो आप, आपको इसे किस, कैसे, किस तरह पैक करना है ये ज़रूर आप देखना। तो एक साइड कोना हम पकड़ लेंगे और पूरे आटे की लोई को हमें एक साइड ही घुमा के लेके आना है और फिर आपको इसे दबा के गोल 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 घुमा लेना है और इसे अंगूठे की सहायता से इसे दबा देना है। देखिए, और इसे जिस तरह से आप दबाओगे उसी साइड उल्टा करके रखना है आपको, तो आपकी कचौड़ियाँ बिल्कुल एकदम बहुत अच्छी बनेंगी। और सारी कचौड़ियों को मैं ऐसे ही बना लूँगी और इसके बाद हम कुकिंग ऑयल में इन्हें डालेंगे अच्छे से। तो ये देखिए, बिल्कुल आपको ऐसे ही गोल गोल घुमा के अपनी कचौड़ियाँ डालनी है। और हमारी सारी कचौरियों को हमें ऐसे ही बना बना के रख लेना है और फिर बाद में हम इन्हें कुकिंग ऑयल में डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑयल रख दिया था पहले ही गर्म होने के लिए और बिल्कुल कुकिंग ऑयल आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा गर्म मीडियम हो और आपको अपनी कचौड़ियाँ डालना है और बिल्कुल गर्म तेल में आपको अपनी कचौड़ियाँ नहीं डालनी है, ये ज़रूर ध्यान रखिए, ठंडे तेल में आपको अपनी कचौड़ियाँ डालनी है। और यहाँ देखिए मैंने कम से कम छः सात कचौड़ियाँ इसमें डाली हैं और इसे ऐसे ही छोड़ देना है, ये अपने आप ऊपर आ जाएगी जब तक आप इसे हिलाना नहीं है। और ये अपने आप ऊपर आ जाएगी तो फूल के ये ऊपर आएँगी। तो देखिए एक साइड से अच्छे से सिक गई है, आप इसे हम पलटा देंगे और आप देखिए मेरी कचौड़ियाँ कितनी अच्छी बनी है। तो आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो एक लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना और कैसी बनी है ये भी ज़रूर बताना।